नमस्कार, आप सुन रहे हैं Jk News Network और मैं हूं अनुजा कश्यप। दिन भर के खबरों को लेकर के आप सबके बीच। राजधानी दिल्ली के विभिन्न सीमाओं पर जारी किसान आंदोलन आज उनहत्तरवें दिन में प्रवेश कर चुका है। वहीं इस आंदोलन का केंद्र बनते जा रहे उत्तर प्रदेश और दिल्ली की सीमा गाजीपुर बॉर्डर एक किले में तब्दील हो गया है। दिल्ली पुलिस यहां पहुंचने वाले मार्ग बंद करती जा रही है। प्रदर्शन स्थल पर कई स्तरों पर बैरिकेड लगाए गए हैं और सुरक्षा बलों की भारी तैनाती की गई है। संयुक्त किसान मोर्चा ने ऐलान किया है कि 6 फरवरी को दिन भर में चक्का जाम रहेगा। गाजीपुर बॉर्डर पर प्रांतीय सशस्त्र बल और त्वरित कार्य बल सहित सैकड़ों सुरक्षा कर्मियों को सतर्क रखा गया है। स्थिति पर नजर रखने के लिए ड्रोन का उपयोग भी किया जा रहा है और वाहनों की जांच की जा रही है। बता दें कि उत्तर प्रदेश और हरियाणा, राजस्थान से अधिक और अधिक किसान प्रदर्शन में शामिल होने के लिए आ रहे हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने वित्त वर्ष 2021 और 22 के लिए लोकसभा में अपना बजट पेश कर दिया है। इस बजट की कई खास बातें थी जो इतिहास बना दी गई। हेल्थ बजट को पहली बार इतनी तवज्जो दी गई है, जो ये दर्शाता है कि भारत अपना हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत करने की दिशा न सिर्फ कदम बढ़ा चुका है, बल्कि आत्मनिर्भर भी बनने की ओर है। झारखंड एकेडमिक काउंसिलिंग की ओर से मैट्रिक और इंटर की परीक्षाएं 4 मई तक आयोजित की जाएगी। परीक्षाएं 21 मई तक जारी रहेगी। प्रथम पाली में मैट्रिक की परीक्षा और द्वितीय पाली में इंटर की परीक्षा होगी। इससे पूर्व 6 अप्रैल से प्रैक्टिकल परीक्षाएं शुरू होगी। परीक्षा का विस्तृत कार्यक्रम जैक द्वारा बाद में जारी किया जाएगा। यह जानकारी जैक बोर्ड के अध्यक्ष ने दी है। गौरतलब है कि मैट्रिक और इंटर की परीक्षा की तिथि शुरुआत में 9 मार्च को रखा गया था, लेकिन बाद में जैक ने दूसरे राज्यों में होने वाली बोर्ड परीक्षाओं का अध्ययन किया। इसी के मद्देनजर घोषित परीक्षाओं की तिथि को सस्पेंड करते हुए उस पर रोक लगा दी है। इसके अलावा एक कारण यह भी था कि सीबीएसई मैट्रिक और इंटर की परीक्षा अप्रैल में हो रही है, जिस वजह से अभिभावक भी इस मामले पर आपत्ति जता रहे हैं। जामताड़ा के मोलेंद्र बेसरा से झारखंड कृषि ऋण माफी योजना की विधिवत शुरुआत सोमवार से हुई। कृषि मंत्री बादल की उपस्थिति में रामकृष्ण मिशन सभागार से ऑनलाइन ऋण माफी की गई। इस मौके पर पोर्टल का उद्घाटन भी किया गया। श्री बादल ने कहा कि वित्त वर्ष सप्ताह होने से अब करीब 50 दिन बचे हैं। इतने दिनों में 2000 करोड़ रुपए का ऋण माफ करना है। यह तभी संभव होगा जब इसमें बैंकर भी सहयोग करेंगे। जब तक यह योजना जमीन पर नहीं उतरेगी, किसानों के चेहरे नहीं खिलेंगे। इस योजना का लाख करीब 9 लाख किसानों को मिलना है। इस योजना में सरकार ने किसानों के साथ साथ बैंकों के हित का भी ख्याल रखा है। इस कारण इसे सफल करने में बैंकों और प्रज्ञा केंद्र संचालकों की भूमिका भी महत्वपूर्ण होगी। देश में इस साल ठंड फरवरी में भी कहर बरपा रहा है। उत्तरी और मध्य हिस्से अब भी सर्दी की चपेट में है, जबकि हिमालयी क्षेत्रों में रुक रुक कर बर्फबारी का दौर जारी है। देश के कुछ इलाकों में बारिश की संभावनाएं भी बनी हुई है। मौसम केंद्र ने पूर्व अनुमान किया है कि एक और दो फरवरी को राज्य के उत्तर पश्चिमी भागों जैसे पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, रांची, रामगढ़ तथा गिरिडीह में कहीं-कहीं शीतलहर चलने की भी संभावना है। इस दौरान न्यूनतम तापमान में चार से पाँच डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट आ सकती है। अब तक के लिए बस इतना ही। जल्द मिलेंगे कुछ खास और अहम खबरों को लेकर के। तब तक के लिए आप बने रहें Jk News Network के साथ। धन्यवाद।